हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लेके आएंगे लेके आए हैं आपके लिए पशुधन सहायक भर्ती परीक्षा 2022 में Veterinary minor surgery में आने वाले 50 टॉप मोस्ट क्वेश्चन जो लगभग भर्ती में बैठेंगे आपके। चलो आप चलो आपको ले चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक की तरफ। क्वेश्चन नंबर एक है, ऑटोक्लेव का सामान्य तापमान, दबाव और समय होता है। ऑप्शन ए 121 डिग्री सेल्सियस, 15 एलबीएस दाब और 15 मिनट। बी है एक सौ डिग्री इक्कीस डिग्री फ़ारेनहाइट, पंद्रह एल बी एस दाब और 30 मिनट। तो इसका राइट आंसर होने वाला है 121 डिग्री सेल्सियस पर 15 एल बी एस दाब पर और 15 मिनट तक। ये इसका सामान्य तापमान, दबाव एवं समय है। तो इसका राइट आंसर होने वाला है ए। अगला क्वेश्चन है, गर्म हवा भट्टी का तापमान होता है। ऑप्शन ए 160 डिग्री सेल्सियस पर आवर, बी है 180 डिग्री सेल्सियस पर आवर, सी है 190 डिग्री सेल्सियस पर आवर और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होने वाला है ए 160 डिग्री सेल्सियस पर आवर। आँख, अगला क्वेश्चन है तीसरा, आँख की सर्जरी में काम में लेने वाली सूचर सामग्री है। ऑप्शन ए है कोलेजन, बी है कैटगट, ऑप्शन सी है कंगारू टेंडन और ऑप्शन डी है फेशिया लेटा। तो इसका राइट आंसर होने वाला आंख की सर्जरी में जो सूचर सामग्री काम में ली जाती है वो है कोलेजन। अगला क्वेश्चन है, टेंडन या मांसपेशी में खिंचाव क्या कहलाता है? ऑप्शन ए है स्प्रेन, बी है स्ट्रेन और सी है कैंकर, डी है सेप्सिस। तो इसका राइट आंसर होने वाला स्ट्रेन। टेंडन या मांसपेशी में खिंचाव है वो स्ट्रेन कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, त्वचा की निरंतरता का भंग होना क्या कहलाता है? ऑप्शन ए है ब्रन, सी है सॉरी बी है वुंड, सी है स्प्रेन और डी है एब्सिस। तो ऑप्शन इसका राइट आंसर होने वाला ऑप्शन बी वुंड। अगला क्वेश्चन है, शरीर के अंदर बंद गुहा में मवाद बनना क्या कहलाता है? ऑप्शन ए एब्सिस, बी है वुंड, ऑप्शन सी है सिस्ट और ऑप्शन डी है बर्न। तो इसका राइट आंसर होने वाला है एब्सिस। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की तरफ।
question number seven है, कैटगट सूचर सामग्री किस जानवर से प्राप्त होती है? ऑप्शन ए बिल्ली, बी है भेड़, सी है बकरी और डी है गाय। तो इसका राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन बी भेड़। अगला क्वेश्चन है, सबसे मजबूत सूचर सामग्री कौन सी है? ऑप्शन ए कैटगट, बी है नाइलॉन, सी है स्टेनलेस स्टील वायर और डी है कारगिल मेम्ब्रेन। जैसा नाम से ही प्रतीत हो रहा है स्टेनलेस स्टील वायर, तो सबसे मजबूत है सूचर है वो स्टेनलेस स्टील वायर है। अगला क्वेश्चन है, कारगिल मेम्ब्रेन सूचर सामग्री का स्रोत है। कारगिल मेम्ब्रेन सूचर सामग्री का स्रोत कौन सा? ऑप्शन ए है बोवाइन थिक, ऑप्शन बी है बोवाइन केकम, ऑप्शन सी है बोवाइन कोलन, ऑप्शन डी है बोवाइन नेक। तो इसका राइट आंसर होने वाला है बोवाइन केकम। अगला क्वेश्चन है, स्थानीय निश्चेतक का उदाहरण नहीं है। ऑप्शन ए लिग्नोकेन, ऑप्शन बी है प्रोकेन, ऑप्शन सी है हेलोथेन और ऑप्शन डी है बुपा बुपावेकेन। तो इनमें से ऑप्शन सी है वो आपके निश्चेतक का उदाहरण नहीं है, बाकी ये लिग्नोकेन, प्रोकेन, बुपावेकेन ये सब है टू परसेंट निश्चेतक के उदाहरण है। चलते हैं अगले क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, हर्निया में जॉइंट कैप्सूल में कौन सी सूचर सामग्री काम में लेते हैं? तो हर्निया के जॉइंट कैप्सूल में ऑप्शन ए है कैटगट, बी है कंगारू टेंडन, सी है कारगिल मेम्ब्रेन और डी है फेशिया लेटा। तो जॉइंट कैप्सूल के लिए जो सूचर सामग्री काम में ले जाती है वो है कंगारू टेंडन, कंगारू के पूंछ से प्राप्त होती है। अगला क्वेश्चन है बारह, कैटगट के अवशोषण के समय को बढ़ाने वाला रसायन है, कौन सा रसायन है? K M N O four, option B है क्रोमिक एसिड, ऑप्शन सी है कैल्शियम क्लोराइड और डी है सोडियम क्लोराइड। तो इसका राइट आंसर होने वाला क्रोमिक एसिड। अगला क्वेश्चन है, एमेस्कुलेटर का कार्य क्या है? ऑप्शन ए रुमिनोटोमी, बी है बधियाकरण, सी है सिंगरोधन और डी है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होने वाला एमेस्कुलेटर का कार्य है बधियाकरण के काम आता है। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक काम में ली जाने वाली कैटगट है कौन सी है? Option A type A, B type B, C type C और डी है टाइप डी। तो इसका राइट आंसर होने वाला है सी, टाइप सी है वो सर्वाधिक कैटगट काम में ली जाती है। प्रोबेंग का अगला क्वेश्चन है, प्रोबेंग का कार्य है ए सॉरी चौक को, सॉरी शौक को चौक पढ़ा जाए, चौक पढ़ा जाए, टाइपिंग मिस्टेक हो गई। अगला क्वेश्चन है, प्रोबिंग का कार्य क्या है? चौक को सही करने के लिए, पेट में दवाई पहुंचाने के लिए, पेट साफ करने के लिए और कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होने वाला चौक को सही करने के लिए। अगला क्वेश्चन है, ट्रिफेनर का कार्य है। ऑप्शन ए खोपड़ी या हड्डी में छेद करने के लिए, बी है हड्डी को काटने के लिए, सी हड्डियों को जोड़ने के लिए और डी है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होने वाला है खोपड़ी या हड्डी में छेद करने के लिए। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, सिंगरोधन के समय बछड़े की उम्र होनी चाहिए। ऑप्शन ए एक से दस दिन, बी है एक माह, सी है आठ से दस माह और डी है छः माह। तो इसका राइट आंसर होने वाला है एक से दस दिन। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बिस्टरी इंस्ट्रूमेंट का कार्य है। बिस्टरी इंस्ट्रूमेंट का क्या कार्य है? ऑप्शन ए घाव को साफ करना, बी है एब्सेस को खोलना, सी है पूंछ काटना, डी है कोई नहीं। तो बिस्टरी इंस्ट्रूमेंट का कार्य होता है एब्सेस को खोलने के काम आता है। अगला क्वेश्चन है, आर्टरी फोर्सेप का कार्य क्या है? आर्टरी फोर्सेप का कार्य क्या है? ऑप्शन ए ऑपरेशन के समय रक्त स्राव को रोकना, और ऑप्शन बी है हड्डियों को काटना, सी त्वचा को पकड़ना, डी कोई नहीं। तो आर्टरी फोर्सेप का काम है ऑपरेशन के समय रक्त स्राव को रोकना। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, इनकम्प्लीट फ्रैक्चर सामान्यतः देखने को मिलता है बछड़ों में, बी है गाय में, सी घोड़े में, डी है भैंस में। तो इनकम्प्लीट फ्रैक्चर सबसे ज़्यादा बछड़ों में देखने के को मिलता है। इसका राइट आंसर है बछड़ों में। अगला क्वेश्चन, ऑपरेशन थिएटर को निसंक्रमित करने के लिए काम में लेते हैं। Option A UV rays, B है एक्स रेस, सी है गामा रे और डी है कोई नहीं, नॉन। तो इसका राइट आंसर होने वाला यूवी रे। ऑपरेशन थिएटर को निसंक्रमित करने के काम में यूवी रे आती है, यूवी किरणें। अगला क्वेश्चन बाईस नंबर देखते हैं, गर्म हवा भट्टी का सिद्धांत है। ऑप्शन ए भाप, बी है शुष्क वाष्प, सी है विकिरण, डी है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होने वाला शुष्क वाष्प, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है तेईस, सेलिवरी सिस्ट है। ऑप्शन ए रिटेंशन सिस्ट, बी है डर्मेटोइड सिस्ट, सी है एक्सुडेशन सिस्ट और डी है एनकैप्सुलेटेड सिस्ट। तो इसका राइट आंसर होने वाला है retention cyst. Salivary cyst retention cyst को ही बोला जाता है।
चौबीस नंबर क्वेश्चन है, सर्जरी में औजारों को निसंक्रमित करने के लिए काम में लेते हैं। ऑप्शन ए hot air oven, B है ऑटोक्लेव, सी है इनसे सॉरी इनमिनेटर, डी है नॉन। तो इसका राइट आंसर होने वाला है ऑटोक्लेव। अगला क्वेश्चन है पच्चीस नंबर, जानवरों में सर्जरी में सबसे ज़्यादा काम में लिया जाने वाला स्थानीय निश्चेतक है। ऑप्शन ए है टू परसेंट लिग्नोकेन, बी है टू परसेंट प्रोकेन, सी है टू परसेंट एल्कोहल हाइड्रेट और डी है टू परसेंट क्लोरोफॉर्म। तो इसका राइट आंसर होने वाला है टू परसेंट लिग्नोकेन सबसे ज़्यादा काम में लिया जाता है स्थानीय निश्चेतक के रूप में। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, सींग काटने से पहले जानवर को निश्चेतन के लिए कौन सी नर्व ब्लॉक करते हैं? ऑप्शन ए कॉर्नुअल नर्व है, बी है फेशियल नर्व है, सी है ट्रिगिनल सॉरी ट्राइजिमिनल नर्व है और डी है ऑप्टिक नर्व है। तो सींग को काटने से पहले जानवर को कॉर्नुअल नर्व होती है जो सींग के पास, उसको ब्लॉक किया जाता है। शरीर का संक्रमित होना क्या कहलाता है? ऑप्शन ए सेप्सिस, बी है एप्सिस, सी है एसेप्सिस और डी है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होने वाला है सेप्सिस। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कुत्ते में डोकिंग की उम्र होती है। कुत्ते में डोकिंग की उम्र होती है तीन से, ऑप्शन ए तीन से पाँच दिन, बी है एक और सी है दस दिन, डी है सात दिन। तो इसका राइट आंसर होने वाला है तीन से पाँच दिन। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, कैटगट को निसंक्रमित करने के लिए काम में लेते हैं। Option A hot air oven, option B isopropyl alcohol, option D है क्लोरोफॉर्म और ऑप्शन डी है ईथर। तो इसका राइट आंसर होने वाला ऑप्शन बी आइसोप्रोपिल एल्कोहल। अगला क्वेश्चन है, मीडियम क्रोमिक कैटगट कितने दिनों में अवशोषित होती है? मीडियम क्रोमिक कैटगट कितने दिनों में अवशोषित होती है? ऑप्शन ए बीस दिन, बी है पंद्रह दिन, ऑप्शन सी चालीस दिन, ऑप्शन डी दस दिन। तो इसका राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन ए बीस दिन में यह अवशोषित हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, परजीवी के चारों ओर बनी सिस्ट कहलाती है। Option A retention cyst, option B dermatoid cyst, option C exudation cyst और ऑप्शन डी है एनकैप्सुलेटेड सिस्ट। तो परजीवी के चारों ओर है वो एनकैप्सुलेटेड सिस्ट होती है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सिस्ट जिसमें बाल एवं सीबम पाया जाता है, कौन सी सिस्ट है जिसमें बाल एवं सीबम पाया जाता है? तो वो है ऑप्शन A retention of cyst, option B है डर्मेटोइड सिस्ट, ऑप्शन सी है एनकैप्सुलेटेड सिस्ट और डी है एक्जुडेशन सिस्ट। तो इसका राइट आंसर होने वाला है डर्मोइड सिस्ट, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है हाइड्रोसिल किसका उदाहरण है? ऑप्शन है डर्मोइड सिस्ट, ऑप्शन बी है एक्जुडेशन सिस्ट, ऑप्शन डी है रिटेंशन ऑफ सिस्ट और ऑप्शन डी है एनकैप्सुलेटेड सिस्ट। तो इसका राइट आंसर होने वाला है एक्जुडेशन सिस्ट, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है एक्जुडेशन सिस्ट। अगला क्वेश्चन है हड्डी में मामूली दरार पड़ना कहलाता है। Option A avulsion fracture, option B है ग्रीनस्टिक फ्रैक्चर, ऑप्शन सी है फिशर फ्रैक्चर, ऑप्शन डी है नॉन। तो इसका राइट आंसर होने वाला है option B, sorry C, fissure fracture. अगला क्वेश्चन है पैंतालीस पैंतीस, घुमावदार बल की वजह से हड्डी का टूट जाना कहलाता है। ऑप्शन ए है ट्रांसवर्स फ्रैक्चर, ऑप्शन बी है कम्युनिकेटेड फ्रैक्चर, ऑप्शन सी है ऑब्लिक फ्रैक्चर, ऑप्शन डी है स्पाइरल फ्रैक्चर। तो इसका राइट आंसर है स्पाइरल फ्रैक्चर, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ले चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, ऐसा फ्रैक्चर जिसमें कम से कम तीन फ्रैक्चर रेखाएं एक बिंदु पर आकर मिलती है। ऑप्शन ए है स्पाइरल फ्रैक्चर, ऑप्शन बी है कम्युनिकेटेड फ्रैक्चर, ऑप्शन सी है मल्टीपल फ्रैक्चर, ऑप्शन डी है डिप्रेशन फ्रैक्चर। तो इसका राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन सी मल्टीपल फ्रैक्चर, इसका राइट आंसर होने वाला है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, निम्न में से गैसीय निश्चेतक का उदाहरण है। Option A nitrous oxide, option B है जीनोन, ऑप्शन सी है साइक्लोप्रोपेन और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होने वाला है उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है अड़तीस, रेक्टल प्रोलेप्स के समय गुद्दा के मुंह को छोटा करने के लिए कौन सा सूचर लगाते हैं? ऑप्शन ए है लम्बर्ट, ऑप्शन बी है पर्स स्ट्रिंग, ऑप्शन सी है एवर्जन और ऑप्शन डी है कोनल। तो गुद्दा के मुंह को छोटा करने के लिए पर्स स्ट्रिंग की जाती है। इसका राइट आंसर होने वाला है बी।
ले चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, कैटगट का स्रोत है। ऑप्शन ए है भेड़ की छोटी आंत की सिरोसा परत, ऑप्शन बी बी है भेड़ की छोटी आंत की सबम्यूकोसा परत, ऑप्शन सी है भेड़ की छोटी आंत की म्यूकोसा परत और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन बी, भेड़ की छोटी आंत की सबम्यूकोसा परत। ले चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चालीस है, स्थानीय निश्चेतक का कार्य करने का तरीका क्या है? ऑप्शन ए है सोडियम चैनल को बंद करके, ऑप्शन बी है पोटेशियम चैनल को बंद करके, ऑप्शन सी है कैल्शियम चैनल को बंद करके, ऑप्शन डी है क्लोराइड चैनल को बंद करके। तो इसका राइट आंसर होने वाला ऑप्शन ए सोडियम चैनल को बंद करके, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है विटापिल है, फोर्टी वन क्वेश्चन है, विटापिल है। ऑप्शन ए अवशोष्य सूचर सामग्री, ऑप्शन बी है अनअवशोष्य सूचर सामग्री, ऑप्शन सी है दोनों, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होना है अनअवशोष्य सूचर सामग्री, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है सिंथेटिक एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल का उदाहरण है। ऑप्शन ए है पॉलीग्लाइकोलिक एसिड, ऑप्शन बी है पॉलीग्लैक्टिन, ऑप्शन सी है एमनियोटिक मेम्ब्रेन और ऑप्शन डी है बोथ ए एंड बी। तो इसका राइट आंसर होने वाला है ए और बी, पॉलीग्लाइकोनिक एसिड और बी है पॉलीग्लैक्टिन। इसका राइट आंसर होने वाला है ए और बी दोनों। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, फ्रैक्चर जिसमें हड्डियां हड्डी पूर्णतः दो भागों में टूट जाती है। ऐसा फ्रैक्चर जिसमें हड्डी पूर्णतः दो भागों में टूट जाती है। ऑप्शन ए है ग्रीनस्टिक फ्रैक्चर, ऑप्शन बी है फिशर फ्रैक्चर, ऑप्शन सी है कंप्लीट फ्रैक्चर, ऑप्शन डी है इनकम्प्लीट फ्रैक्चर। तो पूर्णतः दो भागों में टूट जाती है, तो इसका राइट आंसर होने वाला ऑप्शन सी कंप्लीट फ्रैक्चर। अगला क्वेश्चन है, ऊतकों को फटने के कारण घाव जिसके किनारे सीधे नहीं होते हैं कहलाता है। ऑप्शन ए है पेनेट्रेटिंग घाव वुंड, ऑप्शन बी है लेसिट्रेटेड वुंड, ऑप्शन सी है इनसाइड वुंड, ऑप्शन डी है एवरग्रीन वुंड। तो इसका राइट आंसर होने वाला जि, जिस घाव के किनारे खटे फटे कटे फटे होते हैं वो कहलाता है लेसिट्रेटेड घाव। तो इसका राइट आंसर होने वाला है लेसिट्रेटेड वुंड। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के घाव में टांके नहीं लगाए जाते हैं? ऑप्शन ए कुत्ते के काटे गए घाव पर, बी संक्रमित घाव पर, ऑप्शन सी स्वच्छ घाव, ऑप्शन डी पंचर्ड घाव। तो इसका राइट आंसर होने वाला है कुत्ते के काटे गए घाव पर टांके नहीं लगाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन छियालीस है, किसके काटने पर घाव पर एक्स की भांति चीरा लगाना चाहिए? ऑप्शन ए सर्प, ऑप्शन बी कुत्ता, सी सुअर और डी उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होने वाला ऑप्शन ए, सर्प के काटने पर शरीर पर एक्स का एक्स की भांति चीरा लगाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है सैंतालीस, हर्निया में किस प्रकार के टांके लगाए जाते हैं? Option A overlapping, option B quill, option C है सिंपल इंटरप्टेड और ऑप्शन डी है लैम्बर्ट। तो इसका राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन ए ओवरलैपिंग। हर्निया में ओवरलैपिंग टांके लगाए जाते हैं, राइट आंसर है ओवरलैपिंग। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, कोनल सूचर निम्न में से कहाँ लगाए जाते हैं? ऑप्शन ए है यूरिथ्रोटोमी में, ऑप्शन बी है सिस्टोथेरेपी में, ऑप्शन सी है इसोफेजियल या ऑब्स्ट्रक्शन में, ऑप्शन डी है आल। तो इसका राइट आंसर होने वाला इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन में कोनल सूचर लगाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है फोर्टी नाइन, डायफ्रामेटिक हर्निया कौन सी तरफ से ज़्यादा होता है? ऑप्शन ए दाईं, ऑप्शन बी बाईं, ऑप्शन सी बीच में से और डी है नीचे से। तो इसका राइट आंसर होने वाला है डायफ्रामेटिक हर्निया हमेशा दाईं तरफ होता है। तो इसका राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है फिफ्टी, पायोसील का तात्पर्य है। ऑप्शन ए अंडाशय में मवाद, ऑप्शन बी वर्षण में मवाद और ऑप्शन सी गर्भाशय में मवाद, ऑप्शन डी हर्निया। तो इसका राइट आंसर होने वाला पायोसील है। वर्षण में अगर मवाद बढ़ जाती है तो इस चीज़ को पायोसील कहा जाता है। यह है Vetrinary minor surgery के टॉप मोस्ट पचास क्वेश्चन, जिसमें से लगभग सभी आपके पेपर में आने वाले हैं। जो भी सर्जरी के क्वेश्चन आएंगे आपके पेपर में वो इन पचास में से बैठेंगे। अगला टॉपिक हम बहुत जल्दी लेके आएंगे, इस बार थोड़ा लेट हो गए, थोड़ा बिजी थे। अगला टॉपिक बहुत ही एक दो दिन में ही आप अगला वीडियो एक दो दिन में ही डाल दिया जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। धन्यवाद।